Hello everyone, welcome to high grade. मैं हूं प्रभात और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं मौर्य वंश से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके सभी एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण साबित होंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपने पहले प्रश्न के साथ। The first question is, Arthashastra was written by. जो अर्थशास्त्र पुस्तक थी वह किसके द्वारा लिखी गई? कौटिल्य के द्वारा, पुष्यमित्र के द्वारा, अशोक के द्वारा या फिर बिंबिसार के द्वारा? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन इसका सही होगा, कौटिल्य के द्वारा। देखिए, कौटिल्य ही वह व्यक्ति थे जिन्होंने मौर्य साम्राज्य की स्थापना में बहुत अहम रोल निभाया था। Question number second, the Greek ambassador sent to Chandragupta Maurya's court was. जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में जो ग्रीक एम्बेसडर आए थे उनका क्या नाम था? कौटिल्य, सेल्यूकस निकेटर, मेगस्थनीज या फिर जस्टिन? तो इसका सही आंसर क्या होगा? मेगास्थनीज, जो कि सेल्यूकस निकेटर के राजदूत बनकर आए थे और इन्होंने भारत में काफ़ी समय बिताया और काफ़ी समय बिताने के बाद इन्होंने भारत के बारे में काफ़ी बातें भी लिखी जो कि इंडिका पुस्तक में देखने को मिलती हैं, क्योंकि जो इंडिका पुस्तक है वो मेगास्थनीज के द्वारा ही लिखी गई है। Question number third, Seleucus Nicator was defeated by. जो सेल्यूकस निकेटर थे वह देखिए इनमें से कौन से शासक के द्वारा हारे थे? अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार या फिर बृहद्रथ? तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा हारे थे। और देखिए चंद्रगुप्त मौर्य ने जब इनको हराया उसके बाद जो चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य था वह हेरात, कांधार और काबुल तक विस्तृत हो गया था। Question number 4, which Mauryan king holds the title of the Amitraghata. देखिए जो अमित्रघात की उपाधि है वह इनमें से कौन से शासक के पास थी? बिंबिसार के पास, चंद्रगुप्त मौर्य के पास, बिंदुसार के पास या फिर अशोक के पास? तो इसका सही आंसर क्या होगा? किसके पास थी? बिंदुसार के पास। और देखिए बिंदुसार को और अन्य नामों से भी जाना गया, जैसे कि अजातशत्रु, सिंहसेन। अजातशत्रु और सिंहसेन जो नाम है वो जैन ग्रंथों में पाए जाते हैं और जो अमित्रघात है वो पुराण और भद्रसार में देखने को मिलते हैं। Question number 5, who took the throne after Chandragupta Maurya. देखिए चंद्रगुप्त मौर्य के बाद जो सिंहासन है वो किसको मिला? बिंबिसार को, अशोक को, बिंदुसार को या फिर विष्णुगुप्त को? तो इसका सही आंसर क्या होगा? बिंदुसार।
बिंदुसार। और देखिए बिंदुसार के काल में ही तक्षशिला में दो बार आंदोलन, दो बार विद्रोह भी हुआ था। पहला उसका जो बड़ा बेटा था सुसीमा, उनकी जो क्रूरता थी उसके कारण, और दूसरा जो रीज़न है वह अज्ञात है, लेकिन उसको अशोक के द्वारा दबा दिया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number 6, when did Mauryan empire begin? देखिए जो मौर्यन एम्पायर था वो कब उसकी शुरुआत हुई थी? 326, 323, 322 या फिर 298 बीसी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? 322 BC। Question number 7, who earn the title of the liberator? देखिए मुक्तिदाता इनमें से किस शासक को कहा गया? अशोक को कहा गया, बिंदुसार को कहा गया, चाणक्य को या फिर चंद्रगुप्त मौर्य को कहा गया? तो इसका सही आंसर क्या होगा? चंद्रगुप्त मौर्य। ऑप्शन डी इसका सही होगा। Question number 8, who was the first emperor of the Bharat? देखिए भारत का पहला शासक किसे कहा गया? अकबर को, अशोक को, चंद्रगुप्त मौर्य को या फिर कृष्ण देवार्य को? तो इसका सही आंसर क्या होगा? Chandragupta Maurya. Question number 9, who wrote Mudra Rakshasa? देखिए जो मुद्रा राक्षस जो पुस्तक है वह इनमें से किसने लिखी? कौटिल्य ने, विशाखा दत्त ने, बासा ने या विष्णु शर्मा ने? तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन इसका सही होगा, Vishakha Dutt. Question number 10, when did Ashoka invade Kalinga? देखिए जो कलिंग पर आक्रमण किया था वह अशोक ने किस वर्ष किया था? देखिए 298 बीसी, 273, 261 या फिर 232 बीसी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? 261। और देखिए कलिंग आक्रमण के बाद ही अशोक ने जब देखा कि इतना रक्तपात हुआ है मेरे कारण, उसके बाद उन्होंने अस्त्रों का शस्त्रों का त्याग कर दिया। उसके बाद इन्होंने कोई भी युद्ध नहीं लड़ा। Question number 11, when did Ashoka die? देखिए अशोक की जो मृत्यु है वो कब हुई थी? 232 बीसी, 261, 273 या फिर 298 बीसी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? 232 बीसी में। Question number 12, who founded the Shunga dynasty? देखिए जो शुंग डायनेस्टी है वह किसके द्वारा खोजी गई, स्थापित की गई? बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक या फिर पुष्यमित्र के द्वारा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? डी इसका सही आंसर होगा Pushyamitra. Question number 13, who was the first Indian ruler who had territory outside India? तो इसका देखिए सही आंसर क्या होगा? अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, कनिष्क या फिर हविष्का। तो इसका सही आंसर होगा Kanishka.
Question number 14, in the Indian history which of the following ancient Indian ruler who left his records engraved on stones? देखिए जो अभिलेख थे वो पत्थरों पर उत्कीर्ण हुए किस शासक के मिले? समुद्रगुप्त के, चंद्रगुप्त मौर्य के, बिंदुसार के या फिर अशोक के? तो इसका सही आंसर क्या होगा? अशोक के। और अशोक के एक अभिलेख में इन्हें देवनामप्रिय से भी जाना गया। Question number 15, the last Mauryan emperor was. देखिए जो लास्ट शासक थे मौर्यन डायनेस्टी के वो कौन थे? कनिष्क, बृहद्रथ, अशोक या फिर कुणाल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी, बृहद्रथ जो थे वो लास्ट शासक थे। Question number 16, Chandragupta Maurya spend his last days here. देखिए जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं इन्होंने अपने अंतिम समय जो है कहाँ पर बिताया? काशी में, पाटलिपुत्र में, कश्मीर में या फिर श्रवणबेलगोला में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? डी। डी इसका सही आंसर होगा। Question number 17, who is called as the second Ashoka? देखिए सेकंड अशोक किसे कहा गया? समुद्रगुप्त को, चंद्रगुप्त मौर्य को, कनिष्क को या फिर हर्षवर्धन को? तो इसका सही आंसर क्या होगा? कनिष्क को। किसको कहा गया? कनिष्क को द्वितीय अशोक के नाम से जाना गया। Question number 18, which dynasty ruled over Magadha after Mauryan dynasty? देखिए जो मौर्य वंश है इसके बाद कौन से वंश ने मगध पर अपना शासन किया? तो इसका सही आंसर क्या होगा? सातवाहन, शुंग वंश, नंद वंश या फिर कण्व वंश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? शुंग वंश, जिसकी स्थापना किसने की? पुष्यमित्र शुंग ने। Question number 19, Kalinga in ancient time is referred to which modern state? बताइए कि जो कलिंग है वो कौन से स्टेट में है? ओडिशा, पंजाब, उत्तर प्रदेश या फिर कश्मीर में? तो इसका सही आंसर क्या होगा? Odisha. Question number 20, the great silk route to the Indians was open by. देखिए जो सिल्क रूट है वो किसके द्वारा ओपन किया गया? अशोक के द्वारा, चंद्रगुप्त मौर्य, कनिष्क या फिर हर्ष के द्वारा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? कनिष्क के द्वारा। कनिष्क इसका सही आंसर होगा। तो दोस्तों ये मौर्यन जो मौर्य वंश है उससे संबंधित मैं आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.